महराश्ट्र में बेकाबू कोरोना का कहर एक दिन में 31,000 नई केस से हड़का है सिर्फ मुंबई में 6,000 से ज्यादा नई मरीज क्या संपून लोगडाउन ही बचाएगा महराश्ट्र को कोरोना की कहर से महराश्ट्र का दम भूलने लगा है पूरे राज़े में कोरोना की बढ़ती रफ्तार सरकार के लिए सबसे बड़ी चुनोती बनती जा रही है पूरे देश में कोरोना के जितने नई केस सामने आ रही है उनमें से एक बड़ा हिस्सा सिर्फ महराश्ट्र का ही है सोमवर को पूरे देश में कोरोना की 68,000 से ज्यादा नए केस सामने आए इनमें से करीब 31,643 केस सिर्फ महराश्ट के थी 24 गंटे में राज्जे में 102 लोगों ने जान गवा दी सोमवर को मुंबई में 5,890 नए मरीज सामने आए मुंबई में कोरोना की वज़ा से 12 लोगों की मौत हो गई रविवार को महराश्ट में 40,000 से ज्यादा नए मरीज सामने आए थी महराश्ट में कोरोना की ये रफ्तार डराने वाली है हालात इस कदर खराब हो चुके हैं कि रविवार रात्से पूरे में नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है कोरोना की रफ्तार देखकर राजज सरकार के माते पर शिकन आ गई है डर इस बात का है कि अगर कोरोना का गहर इसी रफ्तार से जारी रहा तो राजे में स्वास्ते सुविधाय मुहिया कराना एक बड़ी चुनौती बन जाएगी पिछले कुछ दिनों में ही महराश्च की अस्पतालों में कोरोना मरीजों की भीड आ चुकी है सरकार को डर है कि अगर मरीजों के संख्या में कमी नहीं आई तो अस्पतालों में बेड कम पड़ सकते हैं सरकार स्वास्ते सुविधाय देने का दावा तो कर रही है लेकिन सरकार भी जानती है कि कोरोना वाइरस का मुकाबला एक बड़ी चुनौती है महराश्ट में फिलहाल 3,57,000 आईसोलेशन बेड हैं फिलहाल 1,07,000 आईसोलेशन बेड भर चुके हैं राज्य में 6,349 आक्सिजन सप्लाई वाले बेड हैं इन में से 12,701 बेड भर चुके हैं आखड़े गवाई ही दे रहे हैं कि महराश्ट में कोरोना की बापसी की कहानी पिछली बार से भी ज्यादा खौफनाक होती जा रही है CM उधव की बार बार की चितावनी के बावजूत महराश्ट में नातु सड़को बाजारों से भीड़बार कम हुई और ना ही कोरोना की बेतहाशा रफटार हालात बेकाबू होते देख उधव ने 28 मार्च को कोविट टास्क की बैठक बुलाई स्वासे मंत्री, मुख्य सचीव और एक्सपर्ट के साथ हुए मंथन में यही निश्कर्ष निकला है कि महराश्ट में लॉगडाउन के अलावा और कोई चारा नहीं बचार सीएम उद्धर ठाकरे ने अधिकारियों से लॉगडाउन की रूप रेखा तैयार करने को कहा है अभी ये तै नहीं है कि लॉगडाउन कब से लगना है राज्चे में नाइट कर्फ्यू पहले ही लागू हो चुका है तब ही इस बात का अंदेशा होने लगा था कि लॉगडाउन की वापसी तै है मंबई के तमाम इलाकों में रविवार रात को पसरा सन्नाटा करीब नौ महिने पहले के उस खौफनाक मंजर की याद दिलाने लगा जब पूरा देश घरों के अंदर कैद था ये तो तै है कि महाराश्ट एक बार फिर बेडियों में कैद होने जा रहा है अगर लोगों ने पिछले लोगडाउन से कुछ सबक लिया होता तो शायद ये नौबत ना आती महाराश्ट का दूसरा लोगडाउन उद्धव सरकार की भी पड़ी परिक्षा होगी महाराश्ट में दूबारा लोगडाउन की नौबत क्यों आन पहुंची उसकी कवा ये तस्वीरे हैं कोरोना की आफ़त की बीच नांदेड की सड़कों पर भीड का संद्राब चुए एक तरफ पुलिस के चंद जवान हैं तो दूसरी तरफ हजारों की भीड और सबके हाथों में लहराती तलबारे ना किसी को कानून का खौफ है और ना ही कोरोना वाइरस का नांदेड की ये तस्वीरे होली के दिन की हैं नांदेड में 25 मार्च से लोगडाउं लागू है लोगडाउं के चलते सभी कारिक्रमों पर प्रतिबंद लगा हैं लेकिन होली के मौके पर सिख समुदाय खुला महला मनाने के लिए जमा हुआ था पुलिस ने इन्हें रोपने की कोशिश की तो भीड ने ठंगामा कर दिया गुरुदवारी के बाहर में इंगेट का ये मंजर देखी बारिकेटिंग के जरीए पुलिस ने भीड को अंदर रोख कर रखा है लेकिन भीड के एक धक्के में लोही की बारिकेटिंग गत्ती की तरह ढ़े गई और सडकों पर हुर्दंगियों का सैलाब उमर पड़ा तलवार लेकर दौरते हुर्दंगियों से जान बचाने के लिए पुलिस वाले भागते नजराए उपद्रवियों ने सडकों पर जो भी गारिया मिली चकनक चूर कर दी किसी के शिशे फोड़े तो किसी की पूरी सूरत ही बिगार दी हमले में दरजोनों पुलिस कर्मी जख्मी हुए है चार स्विमुलों हलाब उल्चा तैरे ने गेट तोड़ों बाहर आले आदे परवबरिक मारदरे देने हलाब उल पहिला है यहां वज़े चार कर्मी जख्मी जाले लिए यहाल तब है जब महराष्ट में कोरोना संक्रमन बुरी तरह से फैल रहा है दोबारा लोगडाउन लगाने की नौबत आ गई है लेकिन लोग कुछ मानने और समझने की बजाये खुद अपनी ही जान से खेल रहे है कोरोना से मुकाबला करने के लिए महराष्ट सरकार ने पूरी राज्य में नाइट कर्फ्यू लगाने का एहलान किया है लेकिन दिन की लापरवाहिया नाइट कर्फ्यू पर हावी होती दिख रही है भीड की ये तस्वीरे डराने वानी है पूरे महराश्ट में कोरोना का साया है लेकिन बाजारों में लोगों का हुजूम है इसी भीड में ही कोरोना ढूंड रहा है अपने नई शिकार दादर की ये तस्वीरे महराश्ट में लापरवाहियों की गवाही दे रही है राज्य सरकार नाइट कर्फ्यू से कोरोना की रफ्तार भामने की कोशिश कर रही है लेकिन सुभा होते ही सारी कोशिशों पर पानी प्रचा रहा है बाजारों में लोगों का हुजूम उमर जाता है और संक्रमन की चेन को तोड़ना नामुम्किन हो जाता है महराश्ट में कोरोना की बेकाबूर अफ्तार को देखते हुए संपूर लॉगडाउन पर विचार हो रहा है लेकिन हैरानी की बात ये है कि महामारी के इस कहर के बावजूद लोग हालात की गंभीरता नहीं समझ रही है अगर राज्य मिलापरभाईयों का दौर इसी तरह जारी रहा तो कोरोना वाइरस के खिलाफ जंग में महराश्ट पिछड़ता चला जाएगा नमस्कार मैं हूँ अन्शु शर्मा और हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा ऐसे ही बाकी वीडियो देखने के लिए देखते रही दे इंडियन समाचार और वीडियो पसंद आने पर हमारी चैनल दे इंडियन समाचार को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले